हाई फ्रेंज मेरे यूटूब चैनल घरलू उसके असरदार उपाय में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज में आपको होटो के कालेपन को दूर करके होटो को सौफ्ट नरम मुलायम और गुलाबी करने के असान सा घरलू उपाय वतान जा रही हूँ उसका आपकी होटो का कालापन दूर कर देगा साथ ही अगर आपकी होट फट रहे हैं तो ये आपकी होटो को नरम मुलायम करेगा इसके अलावा होटों की दरारों को भरने में ये काफी मदद करेगा लेकिन इससे पहले आप से रिक्वेस्टे मेरे चनल को पहली बार देख रहा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, वेल बुटन को जरूब कर ले इससे बहुत सारे लोग हैं, जिनके होट हमेशा फटे रहते हैं साथी होटों पर दरारे होती है इसके अलावा होटों पर कलापन होता है, जो देखने में बुरा लगता है मैं जो नुसका बता रही हूँ, इसके इस्तेमाल से आपके होटों का कलापन दूर होकर आपके होट नरम मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे साथी अगर आपके होटों पर पपड़ी बन जाती है तो इन उसका आपके होटों की पपड़ी को दूर करके उसे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाएगा इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा दूद की मलाई ये हर घर में असानी से मिल जाता है दूद की मलाई आपको लेनी है दूद की मलाई हमारे तवचा को बहुत ही असानी से सॉफ्ट करता है इसके लावा दूद की मलाई के इस्तेमाल से आपके होटों की दरारे भी फिर से भरने लगेंगे इसके अलावाई ये होटों के कालेपन को भी दूर करता है साथ ही ये होटों की पपड़ी को भी दूर करने में काफी मदद करता है इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में हल्दी हल्दी भी तवचा के कालेपन को दूर करता है कि अब मलाई में आपको हल्दी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी मात्रा में लेमन जूस में मिक्स कर सकते हैं नीबु करस्की कुछ बुंदे आप इसमें इसमें इस्तमाल कर सकते हैं इसे अच्छी तरह से लिक्स कर लें इसके बाद इसकी थोड़ी सी मात्रा ले करके आप अपने होटों पर लगा के इसे हलके हाथों से मसाज करें फिर इसे अपने होटों पर लगा कर पूरे होटों को आप इसे कवर कर लें लगभग 20 मिनिट के लिए अगर आप इसे पूरी रात के लिए लगाना चाहते हैं तो इसकी थोड़ी सी मात्रा ले करके आप अपने होटों पर लगा ले और हलके से मसाज कर ले उसके बाद आप र आपके होटों का फटना भी दूर होगा और आपके होटों की पपड़ी भी दूर हो जाएगी इसके इस्तमाला प्रोजाना कर सकते हैं अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर ज़ूर करें साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में